डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, हिंदुस्तान गांवों का देश है, इसे गांवों का देश कहा जाता है और हमारे देश की पहचान हमारे गांवों से होती है। हमारे गांव ही हमारे देश का अस्तित्व है। कई बार शहरों से लोग गांवों को देखने के लिए, उसकी सुंदरता को देखने के लिए, घूमने के लिए गांव जाते हैं और वे गांवों के खेतों की हरियाली को देखकर मोहित हो जाते हैं और उन्हें लगता है कि काश हम लोग भी गांव में रहते हैं, इस तरह का वे सोचने लगते हैं। तो गांव की सच्चाई ही यही है कि वहाँ की सुंदरता इतनी मनमोहक होती है कि किसी के मन को भी मोह ले और उसे अपने बस में कर ले। तो आइए हम लोग देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये Class 5 का हिंदी बुक है और चैप्टर है 16। इस चैप्टर का नाम है ग्राम शोभा। इसका अर्थ ये होता है गांव की सुंदरता। ग्राम का मतलब होता है गांव और शोभा का मतलब होता है सुंदरता, गांव की सुंदरता। तो आइए हम लोग इसको पढ़ कर देखते हैं। फैली खेतों में दूर तलक मखमल की कोमल हरियाली, लिपटी जिससे रवि की किरणें चांदी की सी उजली जाली। तिनकों के हरे हरे तन पर हिल रहित रुधिर है रहा फलक, श्यामल भूतल पर झुका हुआ नभ का चिर निर्मल नील फलक। कवि सुमित्रा नंदन पंत जी कहते हैं, इस कविता के रचयिता हैं सुमित्रा नंदन पंत जी। तो वे कह रहे हैं कि खेतों में मखमल के समान कोमल कोमल हरियाली फैली है, हरियाली पर सूर्य की किरणें हैं, मानो चांदी के समान उजली जाली लिपट गई है। घास के तिनकों के हरे शरीर में रक्त सी लालिमा झलक रही है। हरी धरती पर आकाश का स्वच्छ एवं नीला पट्टा झुका हुआ है। और कविता की आगे लाइन यहाँ है, रोमांचित सी लगती वसुधा आई जो गेहूं में बाली, अरहर सनई की सोने की किंकिनियाँ है शोभाशाली। उड़ती भीनी तेलाक्त गंध फूली सरसों पीली पीली, लो हरित धरा से झांक रही नीलम की कली तीसी नीली। इसके आगे कवि कहते हैं, जो गेहूं में बाली आ जाने से धरती हर्ष से रोमांचित हो रही है, अरहर सनई में पीले फूल फल करधनी के समान शोभित हैं, पीले फूलों वाली सरसों की गंध फैल रही है, तीसी का नीला फूल झांक रहा है। इसके आगे है, रंग रंग के फूलों में हिलमिल हंस रही सखियां मटर खड़ी, मखमली पेटियां सी लटकी छिमियां छिपाए बीज लड़ी। फिरती है रंग रंग की तितली रंग रंग के फूलों पर सुंदर, फूले फिरते हो फूल स्वयं उड़ उड़ वृत्तों से वृत्तों पर। कवि यहाँ बतला रहे हैं, सुंदर रंगों वाली मटर सखियों के समान है, मटर की छिमियाँ मखमली पेटियों के समान है। तितलियाँ फूलों पर उड़ रही है, डाल डाल पर फूल खिले हैं। तितलियाँ हर्षित होकर एक डाल से दूसरे डाल पर उड़ती फिर रही हैं। अब रजत स्वर्ण मंजरियों से लद गई आम्र तरु की डाली, झर रहे ढाक पीपल के दल हो उठी कोकिला मतवाली। महके कटहल मुकुलित जामुन जंगल में झरबेरी झूली, फूले आड़ू नींबू दाड़िम आलू गोभी बैगन मूली।
इसके आगे कवि कह रहे हैं, अब आमों में पहली मंजर लग चुकी है, उसकी डालियाँ झुक गई है, ढाक और पीपल के पत्ते गिरने लगे हैं, कोयल कूकने लगी है, कटहल महकने लगे हैं, जामुन खिलने लगे हैं, जंगलों में बैर झूल रहे हैं, नींबू, अनार, आलू, बैगन, मूली लग गई है। और ये सारे संकेत बतला रहे हैं कि बसंत का आगमन हो गया है, बसंत का आगमन हो गया है। और यहाँ पे यह पोएम समाप्त हो जाता है और इस पोएम के रचयिता हैं सुमित्रा नंदन पंत जी, तो आप इसको याद रखेंगे। तो आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। नंबर वन में पढ़ें और समझें, यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ है। आपको मैं पहले भी बतला चुका हूँ कि ज़्यादातर पोएम्स में जो होते हैं वो डिफ़िकल्ट वर्ड यूज होता है, इसीलिए उसमें ज़्यादा शब्दार्थ दिया रहता है। और टू नंबर में यहाँ पे इस पोएम का कम्प्लीटली लगभग लगभग इसका भावार्थ बतला दिया गया है और मैंने जो बतलाया है इसी में से बतलाया है, थोड़ा सा उसमें कुछ अपना जोड़कर बतलाया है। और question number three, three number में पर्यायवाची शब्द दिया हुआ है, आप इसको पढ़कर याद कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर में जो क्वेश्चन दिया हुआ है ये इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। ये है चैप्टर 16 का क्वेश्चन आंसर। सोचें और बताएं, खेतों में हरियाली कब आती है? कविता के अनुसार खेतों में हरियाली वसंत ऋतु में आती है। कोयल किस ऋतु में गाती है? कोयल वसंत ऋतु में गाती है। सूर्य की किरणें कैसी लगती हैं? हरियाली पर सूर्य की किरणें ऐसी लगती है मानो चांदी के समान उजली जाली लिपट गई हो। जौ गेहूं कब पकने लगते हैं? कविता के अनुसार जौ गेहूं वसंत में पकने लगते हैं। कटहल जामुन कब फलते हैं? कटहल जामुन वसंत ऋतु के अंत तक फलने लगते हैं।